Hi friends, welcome to namikakitchen। आज मैं आप लोग के साथ ABC juice की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। और जैसे कि आप जानते ही होंगे, ABC juice में बहुत अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाया जाता है। हार्ट हेल्थ के लिए अच्छा है, डाइजेशन, डिटॉक्सिफिकेशन के लिए अच्छा है, स्किन के लिए और आँखों के लिए भी अच्छा है। तो इसको बनाने के लिए एप्पल, बीटरूट और कैरेट चाहिए। तो कभी क्या होता है ना, एप्पल नहीं रहता, या कभी बीटरूट या कभी गाजर। आज मेरे घर में तीनों ही था, क्योंकि अक्सर मैं ना सीजनल फ्रूट्स खाना प्रेफर करती हूँ और अभी एप्पल का सीज़न नहीं है। तो अभी एप्पल था तो मैंने सोचा क्यों ना इसका जूस बनाया जाए। और सुबह अगर इसको खाली पेट में ले लेंगे ना तो बहुत ही आपको ये हेल्प करेगा आपके डाइजेशन के लिए, हार्ट हेल्थ के लिए, आपके स्किन के लिए, बालों के लिए, और जिसका हीमोग्लोबिन कम है ना उनके लिए भी ये बहुत गुणकारी होता है। और एक कहावत भी है ना, an apple a day keeps the doctor away. तो एक एप्पल तो हमको ज़रूर खाना चाहिए, लेकिन क्या होता है ना, जब सीज़न नहीं होता है तो काफ़ी महंगा हो जाता है, तो काफ़ी लोग इसको इसी वजह से खा नहीं सकते हैं। तो बीटरूट और गाजर को आप खा ज़रूर सकते हैं, लेकिन अभी बीटरूट और गाजर का भी सीज़न नहीं चल रहा है। और असम में ना सब सीजनल फ्रूट्स ही मिलते हैं, सीजनल वेजिटेबल्स ही मिलते हैं। और जब इनका सीज़न नहीं होता है तो इनका दाम एकदम आकाश छूता है। तो जब सीज़न है तब इनको ज़रूर बनाइए और ज़रूर इनका सेवन कीजिए। तो मैंने एक टुकड़ा अदरक डाल दिया था और ये ना एलोवेरा था, इसको मैं उखाड़ रही थी तो ये पूरा पेड़ ही टूट कर आ गया। तो एलोवेरा को कभी भी ना साथ साथ यूज़ मत कीजिएगा, उसको एक दो घंटे के लिए रख दीजिएगा। उसके अंदर से एक येलो लिक्विड निकलता है, वो हमारे शरीर में इरिटेशन कर सकता है, डाइजेशन में थोड़ा प्रॉब्लम कर सकता है, स्किन में लगाएंगे तो स्किन में भी प्रॉब्लम करेगा। तो ये देखिए, अब मैंने इसको वापस से अच्छे से धो लिया। धोने के बाद एक चम्मच की सहायता से इसको बीच में से मैं स्लिट कर दूंगी और इसका अंदर का जितना जेल है वो हम निकाल लेंगे। और बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, एलोवेरा कितना गुणकारी होता है हमारे स्किन के लिए और हमारे पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये एक Detox का काम करता है और बालों के लिए भी अच्छा है। तो अगर आपके पास एलोवेरा है तो ज़रूर डालिएगा, मेरे पास था इसलिए मैंने डाल दिया, लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है। ABC juice में एलोवेरा की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे पास था, रखते रखते ख़राब हो जाएगा इसीलिए मैंने इसमें डाल दिया। तो देख सकते हैं मैं कैसे निकाल रही हूँ, यही सबसे बेस्ट तरीका मुझे लगा है निकालने का। मैं हमेशा इसी तरीके से निकालती हूँ। चाकू से निकालेंगे तो बाहर का कभी-कभी पत्ता भी आ जाता है, कहीं से ज़्यादा निकलता है तो कहीं से कम निकल जाता है। तो आप इसको ऐसे चम्मच से ही निकालिएगा। तो बस सबको मैंने काट लिया, इसका एलोवेरा का जूस भी निकाल लिया और इसको अब एक साथ हम डालकर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और बस ग्राइंडर जार में इसको बढ़िया से चला लेंगे। चलाने के बाद एक साफ़ सूती का कपड़ा रख लीजिएगा अलग से, जिससे हम जूस को छानेंगे। आप चाहे तो स्ट्रेनर से भी छान सकते हैं, उसमें थोड़ा फाइबर भी आ जाता है। तो फाइबर तो खाना बहुत ही अच्छा है, अगर फाइबर के साथ खा सकते हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छा है। लेकिन अक्सर बच्चे खाना पसंद नहीं करते, मैं खुद भी, मुझे भी इतना पसंद नहीं है फाइबर ज़्यादा आने से, गले में थोड़ा सा लगता है, तो इसीलिए मैं जूस ही निकाल लेती हूँ। तो आप अगर फाइबर के साथ खा सकते हैं तो आपको जूस निकालने की ज़रूरत नहीं है, या स्ट्रेनर से स्ट्रेन कर लीजिएगा। तो ये देखिए मेरा जूस बनकर बिल्कुल रेडी था। तो इसमें एक थोड़ा सा लेमन स्क्वीज़ कर दीजिएगा और थोड़ा सा इसमें हनी दे दीजिएगा अगर आप डायबिटिक नहीं हैं तो। और डायबिटिक लोगों के लिए भी ये रोज़ खाना बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि बीटरूट और एप्पल, कैरेट ज़्यादा खाना उनके लिए अच्छा नहीं है, थोड़ा बहुत तो वो भी खा सकते हैं। तो मैं दिखा रही थी कि हमारे आसाम में ना अलग-अलग तरीके के नींबू मिलते हैं और उनमें से एक नींबू मैंने काट लिया। तो बीज को मैं हटा दूंगी और इसका एकदम आधा नींबू मैं निचोड़ दूंगी इसमें। तो इतना देखिए रस है इस नींबू में, बहुत ही गुणकारी होता है। और जब ये थोड़ा सा मेच्योर हो जाएगा ना, तब मैं इसका एक अचार का रेसिपी भी आपको दिखाऊंगी बिना ऑयल के, कैसे इसको हम प्रिजर्व करके रखते हैं पूरे साल के लिए। तो मैंने डाल दिया इसमें एक चम्मच हनी और बस सुबह सुबह मैं इसको खाली पेट एंजॉय करूँगी। तो आप भी इसको अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और हफ्ते में एक या दो बार तो ज़रूर पीजिएगा इसको।